Hello everyone, welcome back to online study zone. आज इस वीडियो में हम देखेंगे Ancient History का जो हमारा 250 MCQ का सीरीज चल रहा है, सेट नंबर 5 देखने वाले हैं। तो अगर आपने इससे पहले के बाकी के चार वीडियोस को नहीं देखा है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जाकर के चारों वीडियोस को जरूर देखिएगा, क्योंकि इसमें ऐसे क्वेश्चन दिए गए हैं जो कि शायद ही आपको देखने को मिलता है। तो चलिए फ्रेंड्स, ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न ये कि अशोक द्वारा अपने धम्म यात्रा के क्रम में लुम्बिनी की यात्रा की। अशोक द्वारा लुम्बिनी में भूमि कर को घटा करके कितना कर दिया गया था? भूमि कर को घटा करके कितना कर दिया गया था? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि एक बटे आठ। ठीक है, एक बटे आठ कर दिया गया था। यहाँ पे हम पढ़ पाएंगे कि एक उपासक के रूप में अशोक ने अपने शासन के बीसवें वर्ष, ध्यान दीजिएगा बीसवें वर्ष लुम्बिनी की यात्रा की थी। अशोक द्वारा लुम्बिनी में धार्मिक कर जो कि बलि हुआ करता था को माफ़ कर दिया तथा भूमि कर घटा करके एक बटे आठ रखा गया। इसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन आता है कि निम्नलिखित कथन पर विचार करिए। तो यहाँ पे दो पॉइंट्स दिया गया, दोनों को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन यहाँ पे देखिए गलत है। ध्यान से देखिएगा, गलत बताना है। तो क्या कह रहा है, अशोक के अभिलेख राज्यादेश के रूप में जारी किए गए, जो कि बिल्कुल सही है, राज्यादेश के रूप में ही जारी किया गया। अशोक पहला ऐसा शासक था जिसने अभिलेखों के द्वारा जनता को संबोधित किया। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि दोनों के दोनों कथन बिल्कुल सही है, कोई भी गलत नहीं है। यहाँ पे हम डी को टिक करेंगे, ना ही एक और ना ही दो, कोई गलत नहीं है। यहाँ पे हम पढ़ पाएंगे कि अशोक के अभिलेख राज्यादेश के रूप में जारी किए गए। वह पहला शासक थे जिन्होंने अभिलेखों के द्वारा जनता को संबोधित किया। अभी तक अशोक के 47 से अधिक स्थलों पर अभिलेख प्राप्त हुए हैं, जिनकी संख्या 150 से ज़्यादा है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, सम्राट अशोक के अभिलेख के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार करिए। यहाँ पे तीन कथन दिया गया, बताना है कौन सा कथन असत्य है, असत्य बताना है। तो देखिए पहला पॉइंट कह रहा है कि अशोक के अभिलेख प्रमुख राजमार्गों के किनारे स्थापित थे, ये बिल्कुल सही है। ठीक है, सेकंड आता है कि लगभग सभी अभिलेख पाली भाषा, ये गलत होगा क्योंकि प्राकृत भाषा और ब्राह्मी लिपि में है, तो भाषा यहाँ पे गलत है, लिपि तो सही था लेकिन भाषा गलत है। अभिलेखों में अशोक के उसके राज्याभिषेक के आठवें से लेकर के इक्कीसवें वर्ष तक की घटनाएं वर्णित दी गई हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड कथन सही होगा, तो गलत बताना था तो गलत यहाँ पे केवल और केवल दो है। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा गलत है। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में सर्वप्रथम अशोक की लिपि का पता किसने लगाया? अशोक की लिपि का पता जो है लगाया गया था टी फैंथलियर के द्वारा, और इनके अभिलेखों को सर्वप्रथम पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने। तो यहाँ पे पता लगाने की बात है, इसलिए ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न आता है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र एवं अशोक के शिलालेख में मंत्रिपरिषद का उल्लेख मिलता है। मंत्रिपरिषद के सदस्यों के चुनाव में उनके चरित्र की भलीभांति जांच की जाती थी, जिसे क्या कहा जाता था, यानी कौन सा परीक्षण नाम दिया गया था? इसे इस परीक्षण को मान जा, जाना जाता था उपदा परीक्षण, ठीक है, उपदा परीक्षण, ऑप्शन ए करेक्ट है, उपदा परीक्षण। इसके बारे में पूरी तरह से यहाँ पे लिखा गया, आप इसको पढ़ना चाहें तो आराम से पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे नज़र डालते हैं। कौटिल्य द्वारा रचित अर्थशास्त्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार करिए और हमें बताना है कि कौन सा कथन यहाँ पे सही है। ध्यान से देखते हैं क्या कह रहा है। पहला पॉइंट है कि यह पुस्तक मौर्यों के इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत है, बिल्कुल सही है। अर्थशास्त्र राजनीतिक और लोक प्रशासन पर लिखी गई प्रामाणिक पुस्तक है, ये भी सही कि राजनीतिक और लोक प्रशासन पर लिखी गई है। अर्थशास्त्र में पंद्रह अधिकरण है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया डायरेक्ट कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र जो लिखा गया है उसमें कितने अधिकरण हैं, पंद्रह अधिकरण और एक सौ अस्सी प्रकरण है। तो यहाँ पे तीनों के तीनों कथन सही है, तो डी को टिक करेंगे उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सेवन, मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र के नगर प्रशासन का वर्णन किया, नगर का प्रमुख अधिकारी कौन था? नगर के प्रमुख अधिकारी को क्या कहते थे? मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र के नगर प्रशासन का वर्णन किया और नगर के प्रमुख अधिकारी को एस्ट्रोनोमाई कहा जाता था, एस्ट्रोनोमाई, ठीक है, यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन ए। और यहाँ पे आप देखिए पढ़ना चाहें तो अच्छे से पढ़ सकते हैं कि मेगास्थनीज ने पाटलिपुत्र के नगर प्रशासन का वर्णन किया। नगर का प्रमुख जो थे वो एस्ट्रोनोमाई तथा जिले के अधिकारी को एग्रोनोमाई कहा जाता था, दोनों ध्यान रखिएगा। पाटलिपुत्र नगर का प्रशासन तीस सदस्यों के समूह द्वारा होता था, इनकी कुल छः समितियां होती थी, तो प्रत्येक समिति में पाँच सदस्य होते थे। नेक्स्ट आता है कि अशोक के शिलालेख के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करिए। अशोक के शिलालेख के संदर्भ में और बताना है कौन सा कथन सही है। तो पहला पॉइंट कि शिलालेखों में प्रयुक्त जो भाषा थी प्राकृत है, जो कि हमने ऊपर में डिस्कस किया, सही है। लिपि ब्राह्मी थी। तेरहवें शिलालेख में दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख मिलता है, बिल्कुल सही है। और तेरहवें शिलालेख से कलिंग युद्ध के बारे में भी वर्णन मिलता है। शिलालेखों को सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था, जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा, तो तीनों के तीनों कथन सही, इसलिए यहाँ पे हम क्या टिक करेंगे, डी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसके बाद हमारा देखिए इसमें अगर आप पढ़ना चाहें तो अच्छे से पढ़ लीजिएगा, सब कुछ वही है। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि अशोक के शिलालेख की सर्वप्रथम खोज निम्न में से किसके द्वारा की गई थी। अशोक के शिलालेख की खोज सर्वप्रथम जो किया गया वो पादरी फैंतलिहर के द्वारा किया गया था, जिसे हम लोग टी फैंतलिहर नाम से जानते हैं। अगला है कि अशोक के किस अभिलेख से मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था की जानकारी मिलती है, किस अभिलेख से मौर्यकालीन अर्थव्यवस्था की जानकारी मिलती है? तो राइट आंसर होगा रुमनी देई, ठीक है, यहाँ पे हम डी को टिक करेंगे, रुमनी देई। अशोक ने आजीविकों को रहने के हेतु बराबर की पहाड़ियों में चार गुफाओं का निर्माण कराया। इन चार गुफाओं में एक शामिल नहीं है, कौन शामिल नहीं है?
तो यहाँ पे देखिए अगर चारों गुफा में देखें तो ऑप्शन सी जो होगा वो गोपिका गुफा इसमें शामिल नहीं था। चार गुफाओं में अगर हम नाम की बात करें तो यहाँ पे हम पढ़ सकते हैं कि अशोक ने आजीविकों को रहने हेतु बराबर की पहाड़ियों में चार गुफाओं का निर्माण कराया, जिनका नाम लोमस यानी लोमा ऋषि गुफा, कर्ण चौपार गुफा, सुदामा गुफा और विश्व झोपड़ी गुफा। इसमें सुदामा और लो, लोमस ऋषि गुफाएं चट्टानों को काट करके बनाई जाने वाली गुफाओं की वास्तुकला में सबसे आरंभिक उदाहरण है। इसमें मौर्यकाल में निर्मित वास्तुकला संबंधी विवरण मौजूद है। वहीं नागार्जुन पहाड़ी पर गोपिका तथा वापिया का गुफा का निर्माण अशोक के पौत्र दशरथ के द्वारा निर्मित कराया गया था। ये गुफाएं भी आजीवक संप्रदाय और अनुयायियों को ही समर्पित हैं। नेक्स्ट आता है कि अशोक के किस अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है? अशोक के किस अभिलेख को रानी का अभिलेख कहा जाता है? तो कौसंबी जो अभिलेख है इसे रानी के अभिलेख के नाम से जानते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। चैनल पे पहली बार अगर आप आए हैं तो सब्सक्राइब करके रखें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अशोक के शिलालेख के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करें। यहाँ पे फर्स्ट सेकंड थर्ड दिया गया तीन पॉइंट्स। उपरोक्त में से अशोक के किस शिलालेख में दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख मिलता है? तो देखिए दक्षिण भारतीय राज्यों के उल्लेख की अगर हम बात करें तो इनके दूसरे और तेरहवें शिलालेख में मिलता है। फर्स्ट और थर्ड यहाँ पे होगा, फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन सी को टिक कर सकते हैं। ठीक है, दूसरे और तेरहवें शिलालेख जो है इसमें वर्णन मिलता है दक्षिण भारतीय राज्यों के बारे में। बिंदुसार ने निम्नलिखित में से किस सीरियाई शासक से मदिरा, सूखे अंजीर तथा एक दार्शनिक भेजने की प्रार्थना की थी? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या निकल के आएगा? देखिए फ्रेंड्स, बिंदुसार ने किस सीरियाई शासक से मदिरा, सूखे अंजीर और एक दार्शनिक भेजने की प्रार्थना की थी? तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, एंटियोकस प्रथम। एंटियोकस प्रथम करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ये सभी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है तो इनको अच्छे से याद रखिए और जो नहीं याद है उनको नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न आता है कि किस अभिलेख में अशोक अपने को मगध का राजा कहता है? ये प्रश्न देखिए बहुत बार पेपर में देखने को मिला होगा आप लोगों को, बहुत बार रिपीट भी हुआ है। तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन डी, भापरू जो अभिलेख है इसमें अशोक ने खुद को मगध का सम्राट बताया, मगध का सम्राट बताया। निम्नलिखित में से किस ग्रंथ के अनुसार अशोक ने कश्मीर में वितास्ता नदी के किनारे श्रीनगर नामक नगर की स्थापना की है? किस ग्रंथ के अनुसार? तो राजतरंगिणी के अनुसार। ठीक है, राजतरंगिणी ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट होगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं कि अशोक अपने राज्याभिषेक के सातवें वर्ष में कश्मीर एवं खोतान क्षेत्रों के अनेक भागों को विजित कर मौर्य साम्राज्य में मिलाया। कल्हण की राजतरंगिणी, इसमें कश्मीर के इतिहास के बारे में विस्तृत व्याख्या की गई है, के अनुसार अशोक ने कश्मीर में वितास्ता नदी के किनारे श्रीनगर नामक नहर, नगर की स्थापना कराई थी। अगला है कि किस अभिलेख से यह ज्ञात होता है कि अशोक के लुम्बिनी यात्रा के अवसर पर उन्होंने वहां की भूमि कर को घटा दिया था?
तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी, रुमनीदेई अभिलेख। ठीक है, रुमनीदेई अभिलेख ऑप्शन सी होगा। अशोक के किस शिलालेख से धर्म महामात्रों की नियुक्ति के विषय में बात की गई है? अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको अशोक के जो भी शिलालेख हैं उनके बारे में एक अलग वीडियो बनाया था, तो अगर आपने उसको नहीं देखा देख लीजिएगा, वैसे आपको बुक्स में तो ये मिल ही जाता है। तो ध्यान रखिएगा, धर्म महामात्रों की जो नियुक्ति की बात की गई है वो पांचवा शिलालेख में किया गया, तो यहाँ पे हम सी को टिक कर सकते हैं। अच्छे से पढ़ सकते हैं, यहाँ पे आप क्लियरली सब कुछ मेंशन किया गया। फिलहाल चलते हैं अगले प्रश्न पे। अशोक, अशोक जो है वो अशोककालीन प्रांत, प्राची जो पूर्वी प्रांत है की राजधानी क्या थी? अशोक के समय में पांच प्रांत हुआ करते थे और जिसमें से प्राची यानी पूर्वी जो प्रांत था इसकी जो राजधानी थी वो पाटलिपुत्र थी। पाटलिपुत्र यहाँ पे डी हो जाएगा। यहाँ पे हम पढ़ेंगे कि जो प्रांत और उनकी राजधानियाँ थी, पांच प्रांत थी। उत्तरापथ तक्षशिला राजधानी, अवंती राष्ट्र जो है उज्जैनी इसका था, कलिंग तोसली, दक्षिणापथ का सुवर्णागिरी और प्राची यानी पूर्वी प्रांत का पाटलिपुत्र। ये पांच प्रांत हुआ करते थे अशोक के समय में। मौर्य काल में बिक्री कर के रूप में मूल्य का कितना भाग वसूला जाता था? ध्यान दीजिएगा, बिक्री कर के रूप में मूल्य का कितना भाग वसूला जाता था? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दसवां भाग। ठीक है, दसवां भाग यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। यहाँ पे हम पढ़ेंगे कि मौर्य काल में बिक्री कर के रूप में दसवां भाग वसूला जाता था। मेगास्थनीज के अनुसार बिक्री कर न देने वाले देने वाले के लिए मृत्युदंड का प्रावधान था। नेक्स्ट आता है कि मौर्य काल में बिना वर्षा के अच्छी खेती होने वाली भूमि को क्या कहते थे? मौर्य काल में अगर बिना वर्षा के भी अच्छी खेती होती थी तो उस भूमि को अदेव मात्रिक कहा जाता था, अदेव मात्रिक, ऑप्शन बी। मौर्य काल में एग्रोनोमाई नामक अधिकारी का कार्य क्या था? एग्रोनोमाई जो नामक अधिकारी होते थे इनका कार्य क्या था? तो ऑप्शन ए होगा मार्गों की देखभाल करना। ठीक है, मार्गों की देखभाल करना यहाँ पे कार्य हुआ। नेक्स्ट आता है कि भारत और मिस्र के बीच मौर्य काल में होने वाले व्यापार को और अधिक बढ़ाने के लिए टॉलमी ने लाल सागर पर किस बंदरगाह की स्थापना की थी? टॉलमी ने लाल सागर पर किस बंदरगाह की स्थापना की थी? तो बर्निस, बर्निस नामक बंदरगाह की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित कथन पर विचार करिए। यहाँ पे तीन पॉइंट दिया गया, तीनों को पढ़ने के बाद बताना है कि कौन सा कथन सत्य है। तो पहला पॉइंट कह रहा है कौटिल्य के अर्थशास्त्र में तीन प्रकार की भूमि का वर्णन किया गया, जो कि सही है। कृषि, पशुपालन और व्यापार को अर्थशास्त्र में सम्मिलित रूप से वार्ता कहा गया और मौर्य काल में दो प्रकार के वन पाए जाते थे। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि तीनों के तीनों कथन बिल्कुल सही है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी हो जाएगा।
देखिए यहाँ पे हम पढ़ पाएंगे कि कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में तीन प्रकार की भूमि का वर्णन किया, जुती हुई भूमि, बिना जुती भूमि और ऊंची भूमि, यानी कृषि भूमि, अकृष्ट भूमि, अकृष्ट भूमि और स्थल भूमि। कृषि, पशुपालन एवं व्यापार को अर्थशास्त्र में सम्मिलित रूप से वार्ता कहा गया। मौर्य काल में दो प्रकार के वन पाए जाते थे, हस्तीवन और द्रव्यवन। ठीक है, हस्तीवन में हाथी पाए जाते थे, जबकि द्रव्यवन में लकड़ी, लोहा, तांबा आदि ये सब पाए जाते थे। तो तीनों कथन सही था। नेक्स्ट आता है कि निम्नलिखित कथन पर विचार करिए। देखिए दो पॉइंट है, दोनों को पढ़ने के बाद बताना है कि कौन सा असत्य है, कौन सा गलत है। तो पहला पॉइंट कह रहा है कि मेगास्थनीज के अनुसार भारत में दुर्भिक्ष यानी अकाल नहीं पड़े थे, मेगास्थनीज ने ऐसा कहा था, जो कि ये पॉइंट हमारा आ, बिल्कुल सही है। मेगास्थनीज के अनुसार भारत में दुर्भिक्ष यानी अकाल नहीं पड़ा था और कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अध्ययन से स्पष्ट होता है कि भारत में अकाल पड़ते थे। तो यहाँ पे देखिए दोनों के दोनों सही है, कोई गलत नहीं है, अपने अपने में दोनों सही थे, तो ना ही एक गलत है और ना ही दो गलत है। तो यहाँ पे हम डी को टिक करेंगे। यहाँ पे हम पढ़ पाएंगे कि मेगास्थनीज के अनुसार भारत में अकाल नहीं पड़ते थे, जबकि कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अध्ययन से स्पष्ट होता है कि भारत में अकाल पड़ते थे। सोहगौरा तथा महास्थान अभिलेख में अकाल के अवसर पर राज्य द्वारा कोष्ठागार से अनाज वितरण किया जा अनाज वितरण का विवरण मिलता है। जैन ग्रंथ से ही स्पष्ट होता है कि मौर्य काल में अकाल पड़ते थे। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि दोनों के दोनों कथन सही था। तो देखिए फ्रेंड्स 25 इंपॉर्टेंट MCQ हमने डिस्कस किया, साथ में बहुत सारे एक्सप्लेनेशन मैंने आपको बताया। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर करिएगा। चैनल पे पहली बार है सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। हम मिलते हैं आपके साथ इसी प्रकार के नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.